Jharkhand की निलंबित ias pooja singhal को एक और बड़ा झटका लगा है। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने पूजा सिंघल और उनके पति अभिषेक झा की 82.77 करोड़ की संपत्ति जब्त करने का आदेश दिया है। इसमें पल्स हॉस्पिटल डायग्नोस्टिक सेंटर और रांची में जमीन के 2 भूखंड शामिल हैं। ED की ओर से पूर्व में ही इसे अस्थायी रूप से अटैक किया गया था। अब सभी पक्षों को सुनने के बाद एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने स्थायी रूप से जब्त करने का आदेश दिया है। अथॉरिटी ने सीए सुमन कुमार के ठिकानों से जब्त 17 करोड़ कैश और 2 करोड़ रुपए मूल्य की गाड़ियों को जब्त करने का भी आदेश दिया है। ED ने 1 दिसंबर को इन संपत्तियों की जब्ती का प्रोविजनल अटैचमेंट ऑर्डर जारी किया था। आरोपियों की ओर से इसे ED की एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में चुनौती दी गई थी, लेकिन अथॉरिटी ने ED के जब्ती आदेश को सही मानते हुए अब स्थायी तौर पर पूरी संपत्ति जब्त कर दी है। अब ये सभी संपत्ति भारत सरकार की मानी जाएगी। इसकी बिक्री पर भी रोक रहेगी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।